हे एवरीवन, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे से होंगे और एक बार फिर से स्वागत है आप सभी लोगों का Fulwari Garden में। आज का टॉपिक होने वाला है बहुत ही इंटरेस्टिंग, जो कि Rain Lily के बारे में होगा। टॉपिक ये है कि Rain Lily की repoting हमें कब करनी चाहिए, क्यों करनी चाहिए और इससे अच्छी फ्लावरिंग हम कैसे पा सकते हैं और बल्ब को हेल्दी बनाने के लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं, इन सभी बातों पे आज हम चर्चा करेंगे। तो बिना स्किप किए हुए वीडियो को पूरा देखें ताकि कोई भी टॉपिक आपसे छूट ना जाए। तो बने रहिए Fulwari Garden में। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो सबसे
सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि Rain Lily की repoting हमें कब करनी चाहिए। repoting का दोस्तों सबसे बेस्ट टाइम होता है जब सर्दियां जा रही होती हैं और बरसात आने वाली होती है, तब हम इसे repot कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है कि फरवरी मार्च से लेकर के आप इसे मई जून तक repot कर सकते हैं, जिससे कि प्लांट हमारा आगे की फ्लावरिंग के लिए तैयार हो सके। ये जो पॉट आप देख रहे हैं ये आठ इंच का पॉट है, जिसमें मैंने पांच बल्ब लगाए हुए थे दो साल पहले। तो पिछले साल तक तो इसने बहुत अच्छी मुझे ब्लूमिंग दी थी। अब की साल क्या हो रहा है, इसमें एक भी बड्स मुझे नहीं दिख रही हैं। तो मुझे ऐसा लगा कि शायद ये प्लांट रूट बॉन्ड हो गया है इसे repoting की ज़रूरत है जिससे कि ये अच्छी ब्लूमिंग कर सके।
और अब दोस्तों
किसी भी प्लांट के लिए रूट बॉन्ड एक बड़ा कारण हो जाता है, जिससे कि पौधे की ग्रोथ रुक जाती है। अगर वो फूलों वाला प्लांट है तो उसमें कलियां बनना बंद हो जाती हैं, फूल नहीं खिलते हैं, क्योंकि उसे या तो नए पॉट की ज़रूरत है या फिर रूट प्रूनिंग करके आप फिर से उसी गमले में लगा सकते हैं। लेकिन Rain Lily में क्या होता है, इसमें बल्ब प्रोड्यूस होते हैं और एक साथ कई बल्ब बनते हैं, तो सारे बल्ब को तो हम एक पॉट में नहीं लगा सकते हैं, इसलिए हमें गमला बदलने की ज़रूरत होती है और उसे शिफ्ट करना पड़ता है अलग-अलग गमलों में। तो पॉट से मैंने ये मिट्टी निकाल ली है, अपना प्लांट निकाल लिया है और आप लोग देख सकते हैं कितना ज़्यादा इसमें रूट बॉन्ड हुआ है। और दोस्तों एक चीज़ ध्यान में रखने वाली बात यह है, जब भी आप किसी भी प्लांट की repoting करें तो एक दिन पहले आप उस प्लांट में पानी ज़रूर दें, जिससे कि क्या होगा, प्लांट को नुकसान भी नहीं होगा। अगर बल्बस प्लांट है तो बल्ब को नुकसान नहीं होगा, बल्ब टूटेंगे नहीं निकालते समय, क्योंकि सूखी मिट्टी जब होती है तो बल्ब को निकालना बहुत मुश्किल हो जाता है और गमले से भी प-, मिट्टी को निकालना मुश्किल हो जाता है। और जब आप पानी देंगे तो मिट्टी इसकी सॉफ्ट हो जाती है और आसानी से गमले से बाहर आ जाती है। तो आप लोग देख सकते हैं कितनी ज़्यादा रूट बॉन्ड इसमें है। और पांच बल्ब से मैंने ये जर्नी शुरू की थी, आज देखिए इससे मुझे कितने बल्ब मिलने वाले हैं। और देख सकते हैं आप लोग कितने ढेर सारे इसमें बल्ब निकले हुए हैं, जो कि मैं आपको दिखाऊंगी आगे। तो ये देखिए कितने सारे बल्ब मुझे मिले हैं। तो मैंने सिर्फ पांच बल्ब इसमें लगाया हुआ था और ये सब लगभग चालीस पचास बल्ब तो होंगे ही। और इसमें एक एक बल्ब में तीन तीन चार चार बल्ब लगे हुए हैं और ढेर सारे बल्ब इसमें बने हुए हैं। आप लोग देख सकते हैं कितने ढेर सारे इसमें बल्ब बने हुए हैं। कुछ बेबी बल्ब भी हैं जिन्हें हम निकाल के अलग कर लेंगे। दोस्तों Rain Lily में बहुत सारी वैरायटी ऐसी आती हैं जिनमें सीड पॉट भी डेवलप होते हैं और सीड से भी हम बल्ब को बना सकते हैं।
सीड को ग्रो कर सकते हैं, जिससे एक से डेढ़ साल के अंदर आपके सीड्स जो मैच्योर होके बल्ब में कन्वर्ट हो जाते हैं, उससे भी हम नए प्लांट्स बना सकते हैं। और वैसे प्लांट्स में तो बल्ब प्रोड्यूस होते ही हैं, तो इनसे भी हमें आसानी से बहुत सारे बल्ब मिल जाते हैं। बल्ब को अलग करने के बाद अब आइए जानते हैं कि इसकी मिट्टी हम कैसे बना सकते हैं। तो इसकी मिट्टी बहुत ही वेल ड्रेन्ड होनी चाहिए, जिससे कि इसमें पानी आसानी से निकल सके, पानी ठहरे नहीं बिल्कुल भी पॉट में, क्योंकि पानी के ठहराव से बल्ब में सड़न हो सकती है, जिससे कि आपका प्लांट पूरा ख़राब हो जाएगा। तो मिट्टी बनाने के लिए फोर्टी परसेंट आपको गार्डन सॉइल लेनी है, फोर्टी परसेंट आपको वर्मी कंपोस्ट या कोई भी आपके पास कंपोस्ट हो तो वो भी आप ले सकते हैं। थोड़ा सा साफ फंगिसाइड एक चम्मच लगभग, और राइस हस्क आपको लेना है। और जी राइस हस्क अगर नहीं है तो आप सैंड का यूज़ कर सकते हैं, जिससे आपकी मिट्टी बहुत ही अच्छी वेल ड्रेन बन के तैयार हो जाए। तो मैंने ये छः इंच की गहराई वाला एक ट्रे लिया है और तीन चार इंच की दूरी पे मैंने अपने सारे बल्ब को इसमें मैं लगा दूँगी। और इसके बाद बल्ब को लगाने के बाद मैं इसमें ऊपर से मिट्टी डाल दूँगी, और जिससे कि हमारा बल्ब जो है मिट्टी से अच्छे से ढक जाए। और इसके बाद प्लांट को लगाने के बाद पहली बार वाटरिंग करते समय हमें बहुत अच्छी इसमें वाटरिंग करनी है, जिसे और तब तक वाटरिंग करनी है जब तक कि पानी इसके ड्रेनेज होल से निकल नहीं जाता है। तो ये सब करने के बाद आपको चार से पाँच दिन तक इस पॉट को आपको सेमी शेड एरिया में रखना है। उसके बाद आप फुल सन में इसको रख सकते हैं। चीज़ और दोस्तों, जब भी आप बल्ब को लगाएं Rain Lily के बल्ब को, तो उसकी रूट्स को कट कर दें और उसकी लीव्स को भी कट कर दें, जिससे कि उसमें न्यू ग्रोथ हो सके। और कुछ ही दिनों में आप देखेंगे इसमें नई नई पत्तियां निकल आएंगी और बर्ड्स भी इसमें बहुत जल्दी बनने लगती हैं। इसमें ऐसा नहीं है कि प्लांट हमने लगाया है, प्लांट जब मैच्योर होगा तभी बल्ब निकलेंगे, ऐसा नहीं है। आप जब भी नया बल्ब लगाते हैं या बल्ब को निकाल के एक दो दिन के रेस्ट पर रखते हैं तब लगाते हैं, तब भी उसमें बडिंग बहुत जल्दी स्टार्ट होने लगती है, जिससे कि हमें अच्छी फ्लावरिंग देखने को मिलती है। दोस्तों आइए जानते हैं कि हम अपने बल्ब्स को, जो Rain Lily के बल्ब हैं, उनको हेल्दी हम कैसे बना सकते हैं जिससे कि वो अच्छी फ्लावरिंग कर सकें। तो दोस्तों जब इसकी फ्लावरिंग का ऑफ टाइम होता है, मतलब जब फ्लावरिंग नहीं हो रही होती है, तब जो इसमें लीव्स निकलती रहती हैं उनको हमें कट करते रहना चाहिए। इससे होता ये है कि बल्ब अपनी एनर्जी बल्ब को और हेल्दी बनाने में लगाएगा, ना कि लीव्स को प्रोड्यूस करने में। तो इस तरह से आप अपने बल्ब को हेल्दी बना सकते हैं। हर पंद्रह दिन में आप इसे वर्मी कंपोस्ट या गाय के गोबर की खाद आप इसे दे सकते हैं। महीने में एक बार डीएपी के कुछ दाने भी आप इसे देंगे तो भी आपका बल्ब बहुत ही हेल्दी होगा और फ्लावरिंग भी अच्छी होगी। तो बस आज के लिए इतना ही। उम्मीद है आप सभी लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और हाँ, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें, जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोज़ आप लोगों को समय-समय पर उसकी नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो फिर मिलते हैं आप सबसे किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी Gardening.